Kushinagar breaking news. UP में नगर चुनाव को लेकर बड़ी खबर। इस साल दिसंबर में हो सकते हैं निकाय चुनाव। 4 चरणों में चुनाव संपन्न कराने की तैयारी जोरों पर। इस बार कुशीनगर नगरपालिका अध्यक्ष पद का मुकाबला कड़ा होने का पूरा आसार। देखिए Vishwamitra Rathore की रिपोर्ट। यूपी में निकाय चुनाव को लेकर राज्य चुनाव आयोग की दिसंबर में चुनाव कराने की योजना है। इसके लिए लगभग तारीख भी फाइनल हो चुकी है। चुनाव प्रक्रिया अभी किस दौर में है और चुनाव का ऐलान के लिए अभी सरकार ओर से आयोग को अभी किन किन प्रक्रियाओं को पूरा करना है, इसकी तैयारी भी कर ली गई है। जिसके तहत उत्तर प्रदेश में 17 नगर निगम, 200 नगरपालिका परिषद और 546 नगर पंचायतों सहित कुल 763 नगर निकायों में चुनाव होने हैं। राज्य निर्वाचन आयोग ने निकाय चुनाव की तैयारियां भी तेज कर दी हैं। आयोग से जुड़े अधिकारियों के मुताबिक बताया गया कि 18 नवंबर को निकाय चुनाव की मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन किया जाएगा। उसके बाद नगर विकास विभाग की ओर से सभी निकायों में पार्षद चुनाव के लिए वार्डों में आरक्षण निर्धारित किया जाएगा। साथ ही नगरपालिका परिषद चेयरमैन, नगर पंचायत अध्यक्ष और नगर निगम महापौर के लिए आरक्षण निर्धारित किया जाएगा। नवंबर के तीसरे सप्ताह तक आरक्षण निर्धारित होने के बाद उसकी सूचना आयोग को दी जाएगी। उसके बाद आयोग निकाय चुनाव का कार्यक्रम तय कर विभाग को भेजेगा। विभाग की मंजूरी के बाद आयोग की ओर से निकाय चुनाव के कार्यक्रम की अधिकृत घोषणा की जाएगी। अब बात करते हैं नगरपालिका परिषद कुशीनगर की। इस बार के वर्तमान नगरपालिका अध्यक्ष साबिरा खातून पत्नी कैफुल अली मजनू, जो कि 2017 से लेकर 2022 के नगरपालिका चुनाव के अध्यक्ष पद पे बने हुए हैं। इस बार के चुनाव में पुराने उम्मीदवार के साथ साथ कुछ नए चेहरे भी आपको देखने को मिल सकते हैं। जो भी कैंडिडेट इस बार के चुनाव में चुनाव की तैयारी कर रहे हैं वो काफ़ी ज़ोरों शोरों से अपने कामों का निर्वहन एवं जनता के बीच जा रहे हैं और जनता की समस्याओं को सुन करके उनके निराकरण का भरोसा कर करके अपनी उम्मीदवारी एवं अपना समर्थन की मांग कर रहे हैं और जनता के बीच लोगों का उनका प्यार एवं समर्थन खूब मिल रहा है। इस बार के पहले प्रत्याशी के रूप में राकेश जायसवाल, जो कि पूर्व में भी नगरपालिका परिषद कुशीनगर अध्यक्ष पद के लिए दावेदारी कर चुके हैं और इस बार भी कुशीनगर से अध्यक्ष पद के लिए चुनाव लड़ रहे हैं। ये भारतीय जनता पार्टी से टिकट की मांग करते हुए अपनी बातों को गांव-गांव जाकर लोगों के बीच रख रहे हैं और उनकी मांगों को एवं उनकी समस्याओं को निराकरण हेतु समर्पण करते हुए कि आने वाले समय में अगर आप हमको विजयी बनाते हैं तो हम नगरपालिका कुशीनगर का उद्धार एवं कल्याण जरूर करेंगे। ऐसी बातें ये लेकर चलते हैं और लोगों के बीच अपनी बातों को रख करके उनका वोट व समर्थन प्यार मांग रहे हैं, जिनका नाम होगा राकेश जायसवाल।
अब दूसरे प्रत्याशी के रूप में भारतीय जनता पार्टी से टिकट की मांग करते हुए ओम प्रकाश जायसवाल, जो कि पिछले कई सालों से भारतीय जनता पार्टी के प्रति समर्पित रहते हैं और नगरपालिका कुशीनगर अध्यक्ष पद के लिए इस बार दावेदारी कर रहे हैं। लोगों के बीच प्यार व समर्थन काफ़ी मांग करते हुए नगरपालिका अध्यक्ष पद के लिए इस बार चुनाव में अपनी दावेदारी ठोक रहे हैं और लोगों से समर्थन की मांग कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता एवं पूर्व नगरपालिका अध्यक्ष कृष्ण कुमार इस बार चुनाव में एक बार फिर अपनी दावेदारी ठोक रहे हैं और नगरपालिका कुशीनगर से अध्यक्ष पद की तैयारी कर रहे हैं। ये भी लोगों के प्यार और सम्मान से एक बार विजयी हो चुके हैं और दोबारा नगरपालिका कुशीनगर से अध्यक्ष पद की दावेदारी कर रहे हैं कृष्ण कुमार। भारतीय जनता पार्टी के पुराने एवं वरिष्ठ कार्यकर्ता अमिय कुमार गुप्त इस बार नगरपालिका अध्यक्ष पद के लिए चुनाव की तैयारी काफ़ी समय से कर रहे हैं और गांव-गांव, नगर-नगर जा कर के लोगों के प्यार और समर्थन की मांग कर रहे हैं एवं जनता का अपार समर्थन एवं सहयोग किसको मिलेगा ये आने वाले चुनाव में ही पता चलेगा। लेकिन अमित कुमार गुप्ता भारतीय जनता पार्टी से टिकट की मांग करते हुए चुनाव लड़ रहे हैं। समाजवादी पार्टी से टिकट की मांग करते हुए अक्षय पांडे, जो कि नगरपालिका कुशीनगर के लिए पहली बार अध्यक्ष पद की दावेदारी कर रहे हैं। पिछले महीने इन्होंने समाजवादी पार्टी के सदस्यता काफ़ी जोरों शोरों से ग्रहण की एवं हजारों की संख्या में समर्थक लेकर समाजवादी पार्टी से जुड़े। इस बार नगरपालिका अध्यक्ष पद के लिए समाजवादी पार्टी से टिकट की मांग करते हुए चुनाव की तैयारी कर रहे हैं और तैयारियां जोरों शोरों से चल रही हैं। समाजवादी पार्टी से टिकट की मांग करते हुए एक और प्रत्याशी हैं प्रसून जायसवाल, जो कि काफ़ी समय से जनता के बीच अपनी बातों को रखते हुए उनके प्यार व समर्थन की बात कर रहे हैं और इस बार कुशीनगर नगरपालिका अध्यक्ष पद के लिए पहली बार चुनाव की तैयारी कर रहे हैं और दावेदारी ठोक रहे हैं। अब आने वाले चुनाव में लोगों की राय क्या बनेगी ये दिसंबर में होने वाले निकाय चुनाव से पता चलेगा, जो कि प्रत्याशी के रूप में है प्रसून जायसवाल। कुशीनगर नगरपालिका परिषद के अध्यक्ष कैफिल अल्लू मजनू, जो कि वर्तमान में नगरपालिका परिषद के अध्यक्ष हैं, इस बार भी कैफिल अल्लू मजनू नगरपालिका अध्यक्ष पद के चुनाव लड़ रहे हैं और इनके ग्रामों के विकास एवं नगरों के विकास के आधार पर आने वाले समय में जनता क्या जवाब देगी ये अब दिसंबर में पता चलेगा। लेकिन कैफिल अल्लू मजनू की तैयारी पूरी जोरों शोरों से चल रही है।
तो अब आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में बाकी उम्मीदवारों की तैयारी एवं उनकी चर्चाओं के बारे में बताएंगे। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शीतला धाम मधवापुर, और हमारे बेल आइकन बटन को दबा करके नोटिफिकेशन के लिए तैयार कर लें, जिससे कि आने वाले वीडियो के बारे में आपको पता चल सके। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।